हला एवरीवन वेल्कम टू दे लास्ट नमबर फोर अप दे चैप्टर प्रोग्रामिंग गाइडलाइन्स तो लास्ट क्लास में हमने मॉडिलर एप्प्रोच किया है उसके बारे में डिसकुस किया था तो आज हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑप मॉडिलर एप्प् टॉप डाउन यह प्रोच कैसे काम करता है उसके बारे में डिसकुस करेंगे तो टॉप डाउन एप्प्रोच जो है वह ज्यादातरम कोबल सी जो पहले चुश्ट्रॉक्टिर ओरी और इंटेड प्रोग्रामिंग लेंग्विजिस था उसमें उसके बाद सी प्लस प्लस जा पाइथन आजकल हम जो लेंग्विजिस उसकरते हैं उसमें उसके जाता है बटम आप एप्रोच को तो पहले जानते हैं टॉप डाउन एप्रोच के बारे में फिर जाएंगे बटम आप एप्रोच के बारे में ओके तो टॉप डाउन एप्रोच किस तरह के अप्रोच को बो Suppose, मुझे एकसी प्रोग्राम के अंदर चार operation पॉफम करने हैं. addition, subtraction, multiplication and division. वही एक same प्रोग्राम को मुझे क्या करना है? चार अलग-अलग parts में तोड़ देना है, चार अलग-अलग function लेके. ओके, एक function लुगा में sum, और एक function लुगा में subtraction, और एक function, multiplication और एक function, division. तो मैंने यहाँ पर क्या किया? एक ही function के अंदर, एक ही program के अंदर, मैंने उसी program को अलग-अलग task के हिसाब से, अलग-अलग parts में break कर दिया. ओके, और हर एक part को अपना-अपना खुद का task perform करने के लिए छोड़ दिया. तो वहाँ पर क्या हुआ कि top-down approach, top में क्या था? कि पहले हमारा यह main function था, जिसको कि मैंने तोड़ दिया multiple number of parts में, मतलब suppose मुझे addition operation करना है, और subtraction operation perform करना है, और addition में मुझे फिर binary addition अलग से करना है, और decimal addition अलग से करना है, subtraction में भी मुझे binary subtraction अलग से करना है, और decimal subtraction अलग से करना है, तो वहाँ पर मैंने क्या किया कि main function के अंदर, मैंने वहाँ पर दो function लिया, addition function और subtraction function, मतलब एक ही program को मैंने उसी के अंदर ही दो part में break कर दिया, फिर addition function को उसके अंदर मैंने और दो पार्ट में break कर दिया और subtraction function को उसके अंदर मैंने और दो पार्ट में break कर दिया तो यहाँ पे top-down approach में क्या होता है कि हम अगर कोई programming language top-down approach support करता है तो top-down approach यह उसकर करके अगर काम करता है तो वहाँ पे हम एक program को क्या करते हैं, उसी program के अंदर ही और भी छोटे-छोटे parts में, smaller parts में उसको split कर देते हैं या फिर उसको break कर देते हैं, ओके, तो यह approach जादा तर किस तरह के programming language में use होता है, structured programming language में, जैसे कि COBOL, C, इस तरह के programming languages में हम जादा तर use करते हैं इस तरह के approach को तो यहाँ पे जबकि हम एक ही program के अंदर सारे modules को अलग-अलग modules बनाए हैं separate करके, तो यहाँ पे redundancy या फिर duplicacy होने की chances होते हैं, क्यों? कि same variable को multiple number of times declare कर सकते हैं, same variables को multiple number of times use करेंगे, एक ही program के अंदर तो वहाँ पे duplicacy होगा ही, तो यहाँ पे हर part एक ही program के अंदर, जबक suppose एक ही main function है, और उसी के अंदर मैं addition कर रहा हूँ, तो addition के लिए मुझे जो variable चाहिए, उसी function के अंदर लूँगा, फिर वही variable मुझे subtraction के लिए चाहिए, तो वही same variable को मैं फिर subtraction function के अंदर लूँगा, तो मतलब same variable को, हम same values को multiple number of times use करेंगे, जबकि अलग-अलग task perform करने क के लिए, तो same variable को बार-बार use करते हैं, मतलब क्या, duplicacy होने की chances होता है, किसमे, top-down approach में, अगर इस तरह का approach हम use करते हैं, तो यहां पे duplicacy होने की chances होते हैं, क्योंकि एक ही program के अंदर, हम multiple number of tasks को, अलग-अलग models में divide करके, separately, उनका program बनाते हैं, ओके, तो top-down approach में क्या होता ह है, decomposition होता है, decomposition मतलब क्या, कि एक large program को, हम उसी के अंदर ही decompose करते हैं, मतलब, छोटे-छोटे part में, तोड़ देते हैं, ओके, जैसे कि एक main function है, जिसके अंदर मुझे, addition, subtraction, multiplication, division, चार तरह का function, या फिर चार तरह के operation perform करने हैं, तो मैंने total program को क्या किया, चार अलग-अलग function में उसको decompose कर दिया, उसको तोड़ दिया, addition, subtraction, multiplication, division, ऐसे चार अलग-अलग function में मैंने उसको decompose कर दिया, और हर एक function को अपना-पना task perform करने के लिए, हर एक function के अंदर मैंने अलग-अलग से coding लिखे, ओके, जिसके वज़े से क्या होता है, वहां पे, कि हमारा जो, मतलब duplicacy होने की जो chances होते हैं, redundancy होने की chances होते हैं, वो ज्यादा होते हैं, क्योंकि एक ही program के अंदर हम multiple number of task कर रहे हैं, तो वहां पे same variable को अगर हम चार बार चार function में use करेंगे, तो वहां पे duplicacy तो होगा ही, ओके, समझा गया, top-down approach क्या है, तो top-down approach में ये problem आया कि redundancy होने की chances है और उसके साथ-साथ एक ही function के अंदर हम उसे program को तोड़ते हैं, तो उसके बाद आया फिर bottom-up approach, जो कि आजकल हर तरह के programming languages में हम use करते हैं, जैसे कि C++, Java, Python, हर तरह के programming languages में, जितने भी object-oriented programming languages हैं, सारे object-oriented programming languages use करते हैं bottom-up approach को, तो ये bottom-up approach में क्या होता है, कि हम पहले छोटा-छोटा task जो है, पहले उसको बनाते हैं, अलग-अलग से, फिर उनको merge करके एक large program create करते हैं, top-down approach में क्या होता था, कि एक large program पहले create करते हैं, और उसके बाद उसके अंदर हम अलग-अलग तरह के modules को divide करते हैं, और operation perform करने की courses करते हैं, तो वहाँ पे top-down approach में क्या होता था, एक large program हमने लिया, उसके अंदर, उसे large program के अंदर हमने अलग-अलग तरह के task को अलग-अलग part में फिर break किया, पर bottom-up approach में क्या होता है, कि पहले हम smaller parts को create करते हैं, यसे कि addition का मैंने अलग से एक program लिख लिया, subtraction का अलग से लिख लिया, division का अलग से लिख लिया, फिर चारो programs को merge करके मैंने एक large program बना लिया, यह है हमारा bottom-up approach, पर top-down approach में क्या होता था, पहले एक main class लेके large program create करते थे, फिर उसके अंदर multiple number of functions उसको क्या करते थे, smaller parts में break करके उसको coding करते थे, इसको बोलते थे हम क्या, top-down approach, तो smaller, smaller programs आप पहले create कर दो, उसके बाद सारे programs को merge करके, एक large program create कर दो, okay, in this approach we solve, smaller problems, पहले छोटे-छोटे task को solve करते हैं, फिर उनको integrate करके, एक total complete solution या फिर एक total complete program create करते हैं, okay, इस तरह के approach को हम ज़्यादा थे use करते हैं, किस तरह के programming languages में, object-oriented programming languages में, जैसे कि C++, Java, Python, ऐसे object-oriented programming languages में, हम use करते हैं, इस तरह के approach को, okay, जैसे कि top-down approach में क्या होता था, कि एक ही function के अंदर, एक ही main function के अंदर, हम क्या करते थे, सारे task को perform करते थे, individually, separately, जिसके वज़े से, वही same variable को हम अलग-अलग task के लिए बार-बार use करते थे, जिसके वज़े से redundancy या फिर सारे programs को individually अलग-अलग से करते हैं, एक जगा पे नहीं करते हैं, जिसके वज़े से क्या होता है, सारे task हम अलग-अलग से perform कर रहे हैं, तो यहाँ पे duplicacy होने की chances ही नहीं है, क्योंकि हम सारे task एक ही जगा पे करी नहीं रहे हैं, top-down approach में हम क्या करते थे, एक ही function के अंदर, main function के अंदर, सारे task को perform करते थे, जिसके वज़े से duplicacy होने की chances होती थे, पर bottom-up approach में हम क्या करते हैं, जैसे कि मैंने addition वाला एक अलग से class बना के उसका program लिखा, subtraction वाला class बना के अलग से program लिखा, और division वाला class बना के अलग से program लिखा, फिर सारे classes को मैंने एक ही main class लेके, सा सारे classes को मैंने वहां से call कर दिया या फिर सारे classes को मैंने वहां पर add कर दिया ओके तो यहां पर क्या होता है कि हम सारे programs को सारे specific task को सारे modules को अलग-अलग से perform करते हैं और अलग-अलग से perform करने के वाद फिर उनको प्रोग्राम कर देते हैं जो प्रोग्राम हमें यह था उपकोर्स ली बटम आप प्रोच इस लिए आज कल जो अब्जेक्ट-Orient प्रोग्रामिंग लैंग्वीजिस हम यूज करते हैं आज कल जो अब्जेक्ट-Orient प्रोग्रामिंग लैंग्वीजिस निकलता है सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वीजिस प्रिफर करते हैं यह फिर यूज करते हैं हमारे programming languages में program करने के लिए तो समझ आ गया कि top-down approach क्या है और bottom-up approach क्या है और दोनों के बीच difference क्या है top-down approach का पूरा opposite है bottom-up approach और bottom-up approach का पूरा opposite है top-down approach समझ आ गया तो फिर next class में हम discuss करेंगी ऐसे और कुछ topics के बारे में आज के लिए इतना ही Thank you